सिक्स पॉइंट में और सिक्स पॉइंट वन दो बेले हैं my lord,
तीस तीस हाँ हाँ, आप कौन सी बहस कर रहे हैं?
सिक्स और सिक्स पॉइंट वन। मैं सबसे पहले सीमन टीकाराम और करुआ वाले में my lord.
टीकाराम तो ये छः नंबर की हुई।
जी my lord.
Lordship pardon, इसकी है ना ये थर्ड bail है, लेकिन इन्होंने शो फर्स्ट bail किया है।
No no my lord, ये थोड़ी इसमें एक्चुअल में हुआ क्या था my lord, trial court में फर्स्ट और सेकंड दो बार लगा चुके थे और फर्स्ट कह के लगाई तो वहाँ पैरिटी पे हमें ग्रांट कर दी और हमने bail फर्निश करा ली और हमारी इसे राइफल भी जब्त हुई। बाद में जब मालूम पड़ा कि ये फर्स्ट नहीं थर्ड है तो वहाँ उन्होंने आपत्ति की तो हमारी bail कैंसिल हो गई। कोर्ट ने हमारा वो ऑर्डर जो ग्रांट किया था वो कैंसिल कर दिया ट्रायल कोर्ट ने। फिर हमने दोबारा से वहाँ लगाई, फिर उन्होंने वो खारिज की हमारी फर्स्ट थर्ड और फोर्थ लगाई हमने my lord वहाँ, फिर हमारी वो खारिज हुई। फिर हम सीमान के समक्ष फर्स्ट है हमारी।
हम्म, आपका कंडक्ट ठीक नहीं है मतलब।
मर्ड उसमें क्या था कि उन्होंने आके ये नहीं जानकारी थी उनको कि फर्स्ट और सेकंड के बारे में वकील को बताना चाहिए कि हम दो बार लगा चुके हैं, क्योंकि गांव के देहाती इलिटरेट पर्सन है तो वो जानकारी नहीं थी, इसलिए उन्होंने आके कहा कि दो लोगों की हो चुकी है, हमारी भी पैरिटी पे हो जाएगी।
ठीक, अच्छी बात है,
लॉर्डशिप इसमें सिक्स नंबर में डायरी भी नहीं है, जिसके क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं आया है इसमें।
बुलवा लीजिए, नेक्स्ट वीक लगाइए इसको, इमीडिएटली आफ्टर वेकेशन है। ये इसको वीक डाल दो इसमें, इकतीस वाले वीक में लगा दो।
रुकिए रुकिए, अभी जाइएगा नहीं, पिक्चर अभी बाकी है, देखिएगा।
सिक्स पॉइंट वन में डायरी है, वन में है, सिक्स में नहीं है, वन में है।
है? हाँ तो वो करो, बहस करो, सिक्स पॉइंट वन में दे दो। इसमें क्या है बताइए मैडम।
सिक्स पॉइंट वन और सिक्स पॉइंट दोनों कनेक्टेड है my lord, और डायरेक्ट एक ही है my lord, इसलिए
तो डायरी देखी होगी ना,
डायरी एक है लेकिन क्रिमिनल रिकॉर्ड इसका नहीं आया।
पर देखें केस क्या है इनका।
हाँ।
लो फाइल देना छः नंबर की।
और इसमें मैं और इजाज़त दें my lord, F I R पढ़ के बताना चाहूँगा।
हमारे यहाँ पूरी इजाज़त है जब तक कि आप अपने ट्रैक में बहस करें, ना भावुक होकर बहस करें, ना नाराज़ होकर बहस करें, ना चेहरा उल्टा सीधा बना के बहस करें।
नो नो my Lord. Ji my ji my
जब तक आप शालीनता से बहस करते जाएंगे हमें सुनने के पूरे लिए तैयार हैं। लेकिन जहाँ आपने ट्रैक बदला और ड्रामा किया या आवाज़ उठाई, आड़ी तिरछी आवाज़ करी, उतने में दिमाग ख़राब हो जाता है बेंच का।
ji my ji my ji my no my lord, मैं ऐसा अभी सीमान के समझ ऐसा।
इसलिए आप ट्रैक में रहिए, जो वकील हैं ना भावुक होइए ना उत्तेजित होइए, अपनी बात कहिए, समझिए, समझ में आएगा तो देंगे, नहीं आएगा तो नहीं देंगे।
जी my ji my सही बात।
और ना ये कहिए साहब आप नाराज़ हो गए क्या,
<laughs>
जिस दिन bail रिफ्यूज साहब नाराज हो गए क्या आप? आप नाराज हो गए साहब?
मैं तो कभी my Lord समझ ऐसा कहता भी नहीं हूँ my Lord, ना my Lord के समझ या किसी भी समझ जो है
नहीं, मतलब ध्यान रखिए इन चीज़ों का। और अपनी बहस करो, मिलेगा मिलेगा, नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा, सीधी बात।
नहीं मिलेगा, सही बात। My Lord मैं एफ I R पढ़ना चाहूँगी my Lord इसमें।
ये पढ़िए ना जो कोर्ट का ऑर्डर है, page number सात पे आइए,
जी my Lord, my Lord six वाले में my Lord,
page number सात।
ठीक है राम वाले my Lord.
हाँ ठीक आ रहा हूँ।
ये my Lord इम्पिंग ऑर्डर में my Lord मैं ये बताना चाहूँगा लास्ट में my Lord जो आया है।
नहीं नहीं, आप यहाँ से पढ़िए अभियोजन कहानी के अनुसार।
जी my Lord,
हाँ
अभियोजन कहानी के अनुसार दिनांक बारह दस दो हज़ार इक्कीस को फरियादी अपना ट्रैक्टर लेकर करीब दस पच्चीस बजे खेत जोतने गया था। जैसे ही खेत पर पहुंचकर ट्रैक्टर में लगा कल्टीवेटर जोतने के लिए नीचे डाला, वैसे ही खेत के बगल में चरी खड़ी खेत में से बाहर निकलकर श्री कृष्ण व अजब सिंह तीन सौ पंद्रह बोर राइफल लेकर आए और श्री कृष्ण ने जान से मारने की नीयत से फरियादी की पर फायर किया, जो उसकी कमर के दाहिनी तरफ गोली लगकर खून निकलने लगा। फरियादी के बड़े भाई खेत की मेड़ पर बैठे थे, जो उसकी तरफ दौड़कर आए। तब तक फरियादी ट्रैक्टर से कूदकर खेत में गिर पड़ा। फिर फरियादी व उसका भाई ट्रैक्टर व खेत के बीच की मेड़ की आड़ में लेट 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 गए। तब तक अब यहाँ से मानो इन लोगों का नाम आता है जो एक्स्ट्रा बढ़ाए गए हैं। तब तक बिंदा, लच्छी, राजकुमार, पप्पू, उदय, दीपक, हरगोविंद, करुआ उर्फ टीकाराम, हरेंद्र, भगवान सिंह, अजब सिंह सभी ने जान से मारने की नीयत से फायर किए पर फायर करना शुरू कर दिए और, और फिर सभी गांव की तरफ भाग गए। ये my lord story I my lord.
हम्म
ये इसमें my lord
अच्छा, आप जेल में कब से हैं?
नहीं जेल में नहीं है, फोर थर्टी एट है my lord.
Four thirty eight है।
Yes my lord.
अच्छा अच्छा अच्छा,
इसमें नीचे जो ट्रायल कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन दिया है वो मैं my Lord पढ़ के बताना चाहूँ कि न्यायालय में तीन बार धारा चार सौ अड़तीस के प्रावधान के अधीन अग्रिम जमानत आवेदन प्रस्तुत किया गया।
हाँ हाँ, नहीं उससे कोई दिक्कत नहीं है, वो तो बोनाफाइड मिस्टेक भी हो
जी my lord,
अग्रिम।
सकती है आप।
जी my Lord. तो मेरा my Lord इसमें इसमें सभी लोगों की जमानत हो चुकी है my Lord, केवल श्री कृष्ण को छोड़ करके बाकी नहीं, इसमें चार लोगों की रेगुलर हुई है, तीन लोगों की my Lord के ऑर्डर के आधार पर नीचे पैटी के आधार पर एंटिसिपेटरी ग्रांट की गई है।
और कुछ कहना है आपको? नहीं, मतलब रेगुलर हुई है कि एंटिसिपेटरी हुई है?
मेरी भी एंटिसिपेटरी ग्रांट की गई थी पैटी के आधार पर, क्योंकि मेरा गलती से वो बाय मिस्टेक थर्ड थी, मैंने प्रथम कह के लगाई, तो इसलिए मेरे को भी ग्रांट हो गई।
तो किसको किसको एंटिसिपेटरी ग्रांट हुई नीचे इसी कोर्ट से?
नीचे my Lord मैं बता देता हूँ। इसमें इसमें लच्छी उर्फ करुआ, लच्छी ऊपर लच्छराम, पप्पू उर्फ मोहनलाल,
पप्पू को हो गई, और
ये my Lord. राजकुमार की होगी my Lord इसमें,
और लच्छी को हो गई,
लच्छी की हो गई my lord.
तीन लोग की हुई है।
तीन लोग को my lord anticipatory grant हो चुकी है।
अच्छा, और बाकी दीपक, हरगोविंद, करुआ,
दीपक की भी my lord anticipatory हुई है my lord इसमें, और हरगोविंद की रेगुलर bail हुई है my lord इसमें।
चार लोग हो गए। हरगोविंद की हुई और करुआ की,
करुआ तो यही है my lord, my lord के समक्ष
टीकाराम
आप तो टीका राम हो ना?
टी करूँ करुआ करुआ my lord.
टीकाराम उर्फ करुआ।
अच्छा, तो अलग अलग कॉमन लगा इससे पूछा था।
जी my lord,
उर्फ है ये, एक ही है।
जी my lord,
और हरेंद्र भगवान सिंह, अजब सिंह
ये सब रेगुलर bail हुई है my lord.
Regular bail में आए, तो
और उदय सिंह की भी my lord regular bail हुई है ट्रायल कोर्ट से ही my lord.
Uday Singh भी रेगुलर हुई है।
Yes my
ठीक है, और कुछ कहना है आपको?
बस my mistake my lord इसमें इतनी सी है कि वो नीचे ग्रांट हो गई थी, मेरी गिरफ्तारी होगी, मेरे से राइफल भी जब्त हो चुकी है my lord इसमें। अब मेरे से जब्ती भी नहीं होनी है my lord.
तो आप अरेस्ट हो गए?
नहीं नहीं, फोर थर्टी एट जो पहले ग्रांट की थी ट्रायल कोर्ट ने, उसके पालन में मैं जब भरवाने गया थाने पर तो मेरी वहाँ गिरफ्तारी हो गई और मेरी एंटिसिपेटरी के पालन में उन्होंने मेरे से राइफल भी जब्त कर ली।
तो ट्रायल कोर्ट ने जो चार लोगों को एंटिसिपेटरी दी है, ये हाई कोर्ट में रेगुलर bail ग्रांट करने के आधार पर दी है।
जी my lord. Yes my lord,
ये कौन जज साहब हैं ये जिन्होंने दिया है ये bail? यही जज साहब हैं?
ये रावत कर साहब।
अच्छा, कहाँ के हैं ये?
तो my lord उसमें हुआ ये था कि एक अपने डी डी बंसल साहब का एक ऑर्डर था, वो मैंने नीचे पेश किया था।
हम्म,
उसमें ये ऑब्जर्वेशन दिया था साहब ने कि अगर सेम आधार पर किसी की ग्रांट हो गई है रेगुलर bail, तो उनको उसी चैनल से जाकर के पेटी काउंट करने की बजाय अगर डायरेक्ट भी काउंट करनी चाहिए। वो मैंने ऑर्डर वहाँ पेश किया तो ट्रायल कोर्ट ने उस आधार पर मेरे को एंटिसिपेटरी चार लोगों की ग्रांट की।
लेकिन हम उस ऑर्डर से बाध्य नहीं है।
जी नहीं, वो मैं सीमन को जो फैक्ट है वो बताना चाह रहा हूँ, बाकी है सीमन।
घटना में आपका नाम आया है और आपने तो एंटिसिपेटरी bail तो नहीं मिलेगी आपको, आप रेगुलर bail अप्लाई करिए।
जी मैडम, जी मैडम, इसमें सिक्स वाले में पॉइंट।
आप सिक्स पॉइंट वन का बता दीजिए आप।
जी मैडम, ये घटना में मुख्य आरोपी बताया गया है, इसके द्वारा फायर करना बताया गया है, मगर इसमें हमको इन्वॉल्व क्यों किया गया वो मैं सीमान को बताना चाहूँगा।
हाँ, नहीं, इन्वॉल्व क्यों किया तो दीगर बात है, लेकिन आपके खिलाफ एलिगेशन क्या है दिखाइए पहले।
जी मालिक, गोली मारने का एलिगेशन है और गोली मेरे द्वारा बताई गई, मेरी ही गोली लगी है इसको, जितेंद्र सिंह गुर्जर को।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
श्री कृष्ण नरवैया मालिक।
श्री कृष्णा।
जी my lord.
Krishna ने अपनी तेरह से पंद्रह बोर राइफल जान मारने से उसके ऊपर एक फायर किया जो कमर के दाहिनी तरफ लगा।
Yes my.
अच्छा, इसमें क्या कहना चाहते हैं आप? कब से जेल में हैं आप?
नहीं, ये भी फोर थर्टी एट है my lord.
सर ये भी फोर Thirty eight.
अच्छा, फोर थर्टी।
इसमें my lord मैं annexure P one my lord के बाद एनेक्जर पी टू है वो सीमन को बताना चाहूँगा, जो मेरी एफ I R है इनके विरुद्ध my lord.
हाँ,
इसमें क्या है, मेरे चाचा का मर्डर किया था इस फरियादी पार्टी ने, वो मैंने एफ I R पेश की है तीन सौ दो की, तेरह पाँच दो हज़ार बीस में मेरे चाचा का मर्डर हुए। फिर मैंने एनेक्सर पी टू जांच प्रतिवेदन लगाया, मानो न्यायालय में कथन हुए मेरे उस वाले केस में, जिसमें मैंने सभी के खिलाफ बयान दिए। अब उस बयान से बचने के लिए इन्होंने ये फर्जी स्टोरी बना करके और मेरे को तीन सौ सात में इन्वॉल्व कर दिया, जिससे मैं अपना क्रॉस ना हो सके मेरा। उसका लाभ लेते हुए ट्रायल कोर्ट माननीय उच्च न्यायालय से सभी की bail ग्रांट होगी। क्यों?
तो मतलब हो सकता है उन्होंने खुद ही गोली मार ली हो अपने आप को,
यस यस, ये जो मैं बताना सीमान को चाह रहा हूँ। अब इसमें हुआ क्या है कि मान लो ये इसको जितेंद्र सिंह को जब गोली लगी तो ये हॉस्पिटल में एडमिट हुआ जी एच में, मान लो
तो गोली मतलब छूती हुई निकल गई कि बाकायदा पेट में गई?
वो वो गई अंदर, ऐसा बताया है कमर में अंदर।
कमर में गई अंदर।
नहीं मैडम, ये भी तो हो सकता है ना, जैसे वकील साहब कहना चाह रहे हैं कि उसको इस एंगल से गोली मारा हो कि वो किसी भी पार्ट ऑफ बॉडी के इंटरनल पार्ट को बिना टच करते हुए साइड से धीमे से निकल जाए।
नहीं, ये तो अंदर से रिकवर हुआ है।
नहीं नहीं, जैसे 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 कैरम बोर्ड होता है ना
नहीं, ऐसा तो फैक्ट नहीं है, रॉन्ग फैक्ट है इनका।
मैं जब मेरे मैं मैं सीमन पूरी बात बता दूं,
भाई, इनका कहना ये है, जैसे मतलब उसका उदाहरण ये लीजिए आप, कैरम बोर्ड है। अब कैरम बोर्ड में क्वीन को आपने स्ट्राइक किया स्ट्राइकर से, अब वो ब्लैक वाली जो गोटी होती है वो अगर उसके आगे है तो उन्होंने रिबाउंड शॉट मारा और उसको टच करता हुआ क्वीन चली गई, फिर उन्होंने अपना एक वाइट और ले लिया। तो कहने का मतलब ये है कि ये भी कला है भाई, ये भी सोचना कि ऐसी गोली मारो कि कोई बॉडी का अंग उससे डैमेज ना हो, और चली गई भाई, गई तो निकल भी गई, निकल भी होगी गोली मेरे ख्याल से, तो थोड़ा घाव घाव वाव लगेगा तो कम से कम बच तो जाएंगे जो तीन सौ दो के मुकदमे में हम फंसने वाले हैं।
वो निकल भी गई my lord.
ये आपकी बहस है ना?
Yes madam, मेरा मेरा इसमें दूसरा कहना है कि गोली जो मारना बताते हैं ये ट्रैक्टर पे बैठे थे तब मारना बताते हैं, और ट्रैक्टर पे कहीं भी किसी भी गोली का कोई निशान नहीं है।
हाँ, निशान ही नहीं है, बताइए
और दूसरा इसमें क्या है my lord,
ना ना निशान होगा ना कोई रंग निकला होगा ट्रैक्टर का, कुछ नहीं। तो ये तो बनावटी केस दिख रहा है, ऐसा लग रहा है,
हमारे इसमें
मतलब दिख ऐसा रहा है कि एफ I R पढ़ने से कि कोई केस बनता ही नहीं है आपके खिलाफ में, ऐसा कहना चाह रहे हैं आप?
मैं तो सीमन से यही कहूँगा कि मेरे खिलाफ कोई केस नहीं बनता है, मगर मैं जो सीमन
नहीं, ये ये जो आपने पूरी कहानी गढ़ी उसको सुनने के बाद यही बहस आपकी होएगी कि एफ I R में कोई केस ही नहीं बनता हमारे खिलाफ। अब कानून क्या मुझे अभी समझाइए कि फोर थर्टी एट के मैटर में कब bail दी जाती, जब हम एफ I R के एलिगेशंस को ऑन इट्स फेस वैल्यू देखें।
मैं my lord की मैं my lord मैं सीमन को अपना थोड़ा सा जो पार्ट बचा है वो बता दूं, फिर my lord जो कहेंगे उसका मैं जवाब दे दूँगा।
हाँ हाँ ठीक है,
तो my lord इसमें क्या है कि इनके जो जी एच हॉस्पिटल में जब भर्ती हुए, इनका वहाँ पे एक्सरा हुआ।
हाँ
एक्सरे में कोई गोली नहीं, कोई फ्रैक्चर नहीं, ऐसी रिपोर्ट है। जब हमने मेडिकल पुनः कराने के लिए आवेदन दिया कि साहब इनकी गोली लगना बताते हैं तो ये इसकी पुनः जांच की जाए, इनको गोली लगी है कि नहीं लगी है। अब इसमें से मैं
अच्छा, आप भी पहुंच गए अस्पताल में?
नहीं ना my lord, हमने कलेक्टर साहब को हमारी पत्नी ने आवेदन दिया कि साहब ये हमको तीन सौ दो में हम फरियादी हैं और हमने इनके खिलाफ बयान दिए हैं, उससे बचने के लिए हमको ये झूठे केस में इन्वॉल्व कर रहे हैं, तो इसका मेडिकल बोर्ड गठित करके दोबारा से जांच कराई।
अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म।
मेडिकल बोर्ड गठित हुआ, मेडिकल बोर्ड ने ये पाया जो इन्होंने जे एच के हॉस्पिटल के सारे दस्तावेज जब ये भर्ती रहे वहाँ पे, क्योंकि ये भर्ती रहे, इन्होंने वहाँ से ऐसी मेडिकल रिपोर्ट भी आई है मालूम इसमें कि उन्होंने डॉक्टरों के साथ मिसबिहेव किया। ये चाहते थे कि हमारे अनुरूप रिपोर्ट बन जाए, जब उनके अनुरूप नहीं बनी तो ये वहाँ से अपने को बारह दस को ही वहाँ से डिस्चार्ज करा के और सामने एक माँ शीतला मल्टी स्पेशल हॉस्पिटल है उसमें जाके भर्ती हो गई।
गलत।
वहाँ इनका ऑपरेशन होता है, ऑपरेशन के बाद इनकी गोली निकाली जाती है और गोली वो मान लो ये भर्ती हुए बारह दस को, तेईस दस को ये छुट्टी हो गई। तब तक गोली का कहीं कोई वो नहीं बताते, ना गोली जब्त कराते हैं, कुछ नहीं कराते। नौ ग्यारह को जाके नहीं इनकी गोली जब्त होती है उस प्राइवेट हॉस्पिटल से जाकर के। जब हमको ये संदेह पैदा हुआ कि ये ऐसी गड़बड़ी, हमने जब गोली चलाई नहीं है तो हम गोली लग कैसे गई इनको, तब हमने मेडिकल बोर्ड के लिए आवेदन दिया तो मेडिकल बोर्ड गठित हुआ। मेडिकल बोर्ड ने वो मैंने मालूम पेश किए हैं जांच प्रतिवेदन एनेक्चर पी फोर मालूम पेज नंबर अठारह।
घटना कब की बता रहे हैं ये?
ये घटना बताते हैं मान लो तेरह पाँच और मैं एफ I R बता रहा हूँ इसमें है बारह की है मान लो बारह दस की मान लो बारह दस दो हज़ार इक्कीस की।
बारह दस इक्कीस के
बारह की है। और वो शीतला अस्पताल में भर्ती कब हुई है?
दस बज के पच्चीस।
जो बारह दस को पहले जे एच में भर्ती हुए मान लो, जब जे एच में इन्होंने मिसबिहेव किया मान लो चाला चार्जशीट देखेंगे उसमें डॉक्टरों ने लिखा है कि अटेंडर और
हम्म, हो गया। अच्छा, उसके बाद ये गोली रिकवर कब हुई है?
नौ ग्यारह को मान लो जा करके
और बारह दस की घटना है।
बारह दस की घटना
और ऑपरेशन कब हुआ इनका शीतला में?
ये बत, इनके इस पास होंगे दस्तावेज।
सर ये बारह दस इक्कीस को ही माँ शीतला मल्टीपल हॉस्पिटल में एडमिट हुए थे। उसमें इंजरी है, gun shot injury, entry wound है इसको। और रोज नामचा मैं इसमें पढ़ देती हूँ साहब, उसमें सारी बातें क्लियर हो जाएंगी।
जी।
तेरह दस इक्कीस का कार्यवाही गजेंद्र भदौरिया द्वारा की गई सूचनाएं हवाला थाना रवानशुदा। सुरेश सिंह कुशवाहा जे एच हॉस्पिटल वापस थाना आया, वापसी के बताया कि सुबह टी आई साहब के हमरा रवाना होकर एयरपोर्ट पहुंचा। माननीय केंद्रीय मंत्री सिंधिया जी के आगमन पर ड्यूटी के बाद ग्यारह बजे करीब टी आई साहब अन्य फोर्स के साथ रवाना होकर ग्राम जराना के हार में पहुंचा, जहां दोनों तरफ से गोलियां चलने की आवाजें आ रही थी। थाने का फोर्स पहले से ही वहीं मौजूद था। गोली चलाने वाले भाग गए थे। बाद में ग्राम जराना पहुंचा। टी आई साहब द्वारा मौखिक आदेश देने पर रमेश शर्मा को साथ लेकर जे एच ट्रामा सेंटर पहुंचकर घायल जितेंद्र गुजर पुत्र दर्शन सिंह गुजर उम्र चालीस साल, अजमेर सिंह का पूरा गिरगांव, जिसकी कमर में दाहिनी तरफ गोली लगी थी, जो ट्रामा सेंटर जनरल वार्ड में भर्ती था। जितेंद्र गुजर ने पूछताछ कर उसके द्वारा दी गई रिपोर्ट की देहाती डालसी सुवन सो I P C के लेख की रमेश शर्मा को देकर असल अपराध कायम किया। महाराजपुरा थाना रवाना किया। नायब तहसीलदार किरण गुप्ता को फोन करके मृत्युकालिक कथन लेने के लिए ट्रामा सेंटर जेल बुलाया गया। उनके आने तक मरीज जितेंद्र गुजर की हालत कथन लेखबद्ध कराने के लिए स्थिति में नहीं थे। डॉक्टर पुष्पेंद्र ने लिखित पत्र देकर जानकारी ली गई तो डॉक्टर साहब ने मरीज जितेंद्र गुजर को चेक किया तो बेहोशी की हालत में हो जाने से कथन देने योग्य जी एच का।
और ये डॉक्टर वहाँ का है, जे एच का। हाँ
जब वहाँ पे इसका जनरल उसमें इलाज नहीं हो रहा था तो ये पेशेंट तो चला जाता, तो इन्होंने फिर वहाँ उसको शिफ्ट करवाया। कथन देने योग्य ना होकर डॉक्टर साहब ने पत्र में लेख करके दिया कि मरीज कथन देने की स्थिति में नहीं है। बाद में नायब तहसीलदार को बताया गया कि मरीज अभी कथन देने की स्थिति में नहीं है। तब उनके द्वारा बताया गया कि जब भी कथन देने की स्थिति में होगा सूचना देंगे। नायब तहसीलदार चले गए और मरीज के खून आलूदा कपड़े प्राप्त कर डॉक्टर साहब से संपर्क किया और बताया कि एम एल सी रिपोर्ट देने हेतु कपड़े ले लिए गए हैं, इस कारण कार्रवाई से थाना प्रभारी। ये सब ड्यूटी में व्यस्त थे और वहाँ इलाज न होने के कारण फिर वहाँ पे हो गया, क्योंकि जनरल वार्ड में था और केयर नहीं होती तो ब्लड एक्सेस में जाता तो उसकी डेथ हो जाती।
राइट।
मॉर्ड इसमें
और कुछ कहना आपको?
मॉर्ड इसमें मैं जो श्रीमान को बताना चाह रहा था, जांच प्रतिवेदन में जो पेज नंबर अठारह पे है वो मैं श्रीमान इसमें बताना चाहूँगा। इसमें पैरा नंबर दो है हमारे जांच का, जो मेडिकल
ये जांच किसने करी है?
ये है श्रीमान मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी महोदय जिला चिकित्सालय जांच प्रतिवेदन
हम्म, कहाँ, भिंड का है, मुरैना का, कहाँ का है?
ग्वालियर का ही।
अच्छा, उन्होंने क्या दिया रिपोर्ट?
इसमें पैरा पैरा नंबर दो में मालूम
उन्होंने इलाज किया था क्या?
सारे दस्तावेजों को देख करके उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी।
मैं पूछ, इलाज किसने किया उसका?
इलाज तो मालूम प्राइवेट हॉस्पिटल में doctor Anil Sharma,
Doctor Dinesh Singh, doctor Dinesh Singh तो जे एच के हैं ना,
हाँ दिनेश सिंह जी जी एच
तो अगर सी एम ओ साहब ने तो मरीज देखा नहीं, सी एम ओ साहब ने अपनी अकल लगाई जो कागज़ सामने रखे गए उनके, तो उस रिपोर्ट कोई मतलब नहीं है ना।
जी मालूम जी मालूम
तो आपने एम एल सी करी है और ना आपने इलाज किया है। हाँ, आप क्या कहना चाह रहे हैं?
और मेन एलिगेशन है गोली चलाने का, इन्हीं की गोली से अक्यूज को, सॉरी विक्टिम को गोली लगी है।
चलिए अब ऑर्डर लिखिए। मैं रिफ्यूज़ कर रहा हूँ bail आप।
मैं मैं विड्रॉ कर लिया।
M C R C number learned counsel after arguing at length है करना, as per prosecution story
Withdraw कर लिया हमने।
the applicant is the main accused who is alleged to have caused gunshot injury to the injured. क्या नाम है इंजर्ड का?
जी जितेंद्र।
Jitendra, who has undergone treatment and recovered later on. Cause injuries on the abdomen area. ऊपर डाला। Stop. Learned counsel for the applicant argued at length, trying to discredit the details of the treatment and the factum of injury, factum of injury and details of the treatment given to the injured by referring to the report of C M O based on documents placed before him.
उसमें
Full stop.
इसमें लास्ट में अगर मैं थोड़ा सा अगर बताना चाहूँगा my Lord, इसमें इसमें लास्ट में ये आया है my Lord कि अतः हमारे मतानुसार प्रकरण में स्पष्ट अभिमत के लिए किसी फॉरेंसिक एक्सपर्ट से जांच कराया जाना उचित होगा।
हाँ हाँ बताएं। Wherein recommendation is made for further investigation through forensic experts. Full stop. At this stage, this court expressed its disinclination to grant anticipatory bail in the obtaining facts and circumstances after hearing counsel for the parties, comma, and counsel prayed for withdrawal of the application, dismissed as withdrawn.
Serial number सात।
तो देखा आपने, अग्रिम जमानत नामंजूर हुई, जबकि इसी तरह के मामले में निचली कोर्ट ने ये देखते हुए कि जमानत दे दी गई थी हाई कोर्ट के द्वारा, बड़ी कोर्ट के द्वारा, उस आधार पे अग्रिम जमानत दे दी थी निचली कोर्ट ने कुछ और लोगों को। अब इसी मामले में हुआ ये कि इन्हों इनकी भी अग्रिम जमानत हो ही जाती, जो पहला वाला केस था इस इस हियरिंग में, पर वो रुक इसलिए गई क्योंकि उन्होंने थर्ड bail application थी उसकी जगह फर्स्ट लिख दिया। ऐसा ये जब वो कोर्ट के संज्ञान में आया तो ये उनका वो पूरा सब कुछ रुका जब वो थाने पहुंच गए। गरज ये कि अब ये दूसरे वाले मामले में भी और रद्द हुई। पूरा केस जो है हिंदी में था तो मुझे लगता है इसमें कहीं समझने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। काफ़ी कुछ सिखाता है इसमें, कोर्ट के अपने कमेंट भी वकील साहिबान के लिए काफ़ी मददगार हैं कि किस तरह से कहाँ क्या कहना चाहिए। और कोर्ट जब टिप्पणी होती है कोर्ट की, तो वो कमेंट जो होते हैं वो अच्छे से समझना चाहिए। उससे बिना कुछ कहे सुने भी हमें समझ में आ जाता है कि मामला किस तरफ की ओर जा रहा है। तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे होंगे। लाइक करिए, शेयर करिए, ऐसे लोगों तक पहुंचाइए जो गंभीरता से कानून को समझना चाहते हैं। Thank you very much, bye bye, take care, see you. मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, फिर जानते हैं कानून को थोड़ा और।